Hello everyone, welcome to my YouTube channel Mamta maths tutorial. और आज 10th class में स्पेशल लेक्चर है। आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे जो बोर्ड द्वारा प्रैक्टिस पेपर अवेलेबल कराए हैं उसमें सेट ए का सेक्शन ए, जिसमें एक एक नंबर वाले क्वेश्चन हैं। तो इस लेक्चर में टोटल हम 16 क्वेश्चन को डिस्कस करने वाले हैं। देखिए बेटा, फर्स्ट हम देखिए which of the following is an irrational number. निम्नलिखित में से कौन सी संख्या अपरिमेय संख्या है? बेटा हमें वो संख्या देखनी है वर्गमूल में जिसका पूरा पूरा वर्गमूल नहीं आ रहा है। यहाँ पे चार का वर्गमूल पूरा पूरा आ जाएगा दो, दो दूनी चार आएगा ये तो। नाइन, नाइन का वर्गमूल यहाँ पे आ रहा है थ्री, यहाँ पे भी फोर, फोर का वर्गमूल क्या आ रहा है टू। यहाँ पे देखो थ्री का वर्गमूल पूरा पूरा नहीं आ रहा, तो हमारी ये क्या हो जाएगी आपके पास अपरिमेय संख्या हो जाएगी, इररेशनल नंबर आई। ठीक है, second sum six x square minus seven x minus three के शून्यक, हमें शून्यक निकालने हैं। दो तरीके हैं बेटा, या तो इनमें से एक एक रख के देख लो किस पे इसकी वैल्यू जीरो आती है, या फिर फैक्टर बना के उन्हें जीरो के बराबर रख दो। जैसे कि six x square minus seven x minus में थ्री इक्वल टू जीरो, छः और माइनस तीन की गुना करेंगे माइनस का अट्ठारह और ये क्या है माइनस का सेवन। दो नंबर जिनकी गुना करें तो माइनस अठारह और जोड़े तो माइनस के सात, माइनस नाइन और two, six x square minus nine x plus two x minus three equal to zero. First two में से कॉमन लेंगे तो क्या आएगा बेटा थ्री एक्स, अंदर क्या बचेगा टू एक्स माइनस थ्री। ये अलग अलग है, इनमें कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा, बट वन तो कॉमन आ ही रहा है, तो वन हमने कॉमन ले लिया। जो सेम सेम थे उन्हें एक ब्रैकेट में रखा है, जो बच गए उन्हें दूसरे ब्रैकेट में रखा है। अब इनको जीरो के बराबर रख दो। जब आप फर्स्ट फैक्टर को जीरो के बराबर रखोगे तो x की वैल्यू क्या आएगी बेटा थ्री बाय टू, और जब हम इसे जीरो के बराबर रखेंगे तो x की वैल्यू क्या आएगी माइनस में वन बाय थ्री। आप देख लीजिए ऑप्शन के अकॉर्डिंग हमारा ये ऑप्शन ए आ रहा है करेक्ट ऑप्शन। थर्ड सम देखिए बेटा, question number third, which of the following is a quadratic equation. निम्नलिखित में कौन सा समीकरण द्विघात है? हमें ये देखना है कि किसकी पावर टू है। यहाँ पे क्या है एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स की पावर माइनस वन है, यहाँ पे नीचे चली जाएगी, तो हमें सॉल्व करने के लिए थ्रू आउट एक्स से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा आपके पास एक्स की पावर थ्री आ जाएगी, ये भी नहीं मानी जाएगी बेटा। पे देखो एक्स और एक्स स्क्वायर के मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ पे भी एक्स की पावर थ्री आ जाएगा, ये भी नहीं माना जाएगा। इसको हाँ इसको देख सकते हैं बेटा, थ्रू आउट इसको एक्स से गुणा करो, एक्स की भी एक्स से गुना करिए, वन बाय एक्स की भी एक्स से गुना करिए और फाइव की भी एक्स से गुना करिए। एक्स से एक्स कट गया, x square plus one equal to five x. ये हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, द्विघात समीकरण है। हमें ऐसा समीकरण ढूंढना था जिसकी घात दो हो। यहाँ पे भी जब हम पावर खोलेंगे तो ए का स्क्वायर टू का स्क्वायर ये फोर बनेगी यहाँ पे, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर फोर, एपी का पंद्रहवां पद, पंद्रहवां पद का मतलब A plus fourteen D. A क्या है आपके पास? फाइव है, प्लस में फोर्टीन, डी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। छः दूनी बारह और एक, तेरह बटे दो में से बेटा पाँच घटा दो, two thirteen minus ten, difference कितना आया है? Three by two, three by two काट दें इसको सेवन पे, five plus twenty one twenty six, option C बेटा आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव को डिस्कस करते हैं अब। Question number fifth, third term है एपी की बारह, टेंथ टर्म है एपी की ट्वेंटी सिक्स, हमें इसकी ट्वेंटी टर्म निकालनी है। जब भी बेटा हमें एपी का कोई भी पद निकालना है तो हमें ए की वैल्यू चाहिए होगी और हमें डी की वैल्यू चाहिएगी। अगर हमें दोनों वैल्यू पता है तो हम किसी भी एपी का कोई भी पद निकाल सकते हैं। गिवन क्या हमें तीसरा पद बारह है, मतलब ए प्लस टू डी, और दसवां पद छब्बीस है, यानी कि ए प्लस नाइन डी। घटा दे जरा इसको, माइनस माइनस माइनस, दो में से नौ गए, माइनस का सात डी, ये बनेगा माइनस का फोर्टीन, डी की वैल्यू के आगे बेटा टू आ गई, डी की वैल्यू को यहाँ रखें, A plus four equal to twelve, A की वैल्यू के आगे बेटा आठ आ गई। हमें कौन सा पद निकालना है? बीसवां पद, मतलब A plus nineteen D. A की वैल्यू हम रखते हैं नाइनटीन, डी की वैल्यू हम रखते हैं उन्नीस दूनी अड़तीस और आठ बेटा छियालीस, ऑप्शन ए आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा। Question number six, if areas का अगर ये रेशियो है तो उनकी साइड का रेशियो निकालना है, तो बेटा एरिया से तो छुट्टी होगी ना, साइड छुट्टी होगी मतलब हमने इसका स्क्वायर रूट निकाल देना है। वन का स्क्वायर रूट वन ही होएगा और टू का स्क्वायर रूट हम ऐसे लिख सकते हैं। ऑप्शन के अकॉर्डिंग ऑप्शन बी आपका करेक्ट ऑप्शन है। ये वाला क्वेश्चन बेटा इंपॉर्टेंट है, ऐसा एग्जाम में आता ही है। या तो आपको भुजाओं का अनुपात दे देते हैं, क्षेत्रफल का अनुपात निकालना होता है, या आपको क्षेत्रफल का अनुपात दे देते हैं, भुजाओं का अनुपात निकालना है। एक चीज बेटा ध्यान रखिए कि भुजा तो छोटी होगी क्षेत्रफल से, अगर भुजा का अनुपात दे रखा है तो उनका वर्ग कर दो ताकि वो बड़ी हो जाए और क्षेत्रफल का अनुपात आ जाए, और अगर क्षेत्रफल का अनुपात दिया हुआ है तो उनका वर्गमूल कर दो ताकि वो छोटे बन जाए, क्योंकि भुजाएँ क्या होती हैं हमारी छोटी होती हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ को डिस्कस करते हैं अब। Question number seven, if the vertices of a triangle A B C, triangle A B C के हमें वर्टिसेस दे दिए, ए के निर्देशांक क्या है बेटा फोर और माइनस सिक्स, बी के निर्देशांक क्या है थ्री और माइनस टू, सी के निर्देशांक क्या है फाइव और टू।
तो बी सी के मध्य बिंदु, हमें मिड पॉइंट निकालना है बी सी का। तो इसने खाम खा इसने कंफ्यूज करने के लिए दे दिया, ए का तो कोई रोल ही नहीं है। हमें बी सी का मध्य बिंदु निकालना है। एक्स एक्स वाले कोऑर्डिनेट को जोड़ के उनका हाफ़ कर दो। फ़र्स्ट क्या है थ्री, फ़र्स्ट क्या है फाइव, फाइव और थ्री क्या हो गए एट, एट का आधा क्या आ गया फोर। सेकंड सेकंड को जोड़ के उनका हाफ़ कर दो। माइनस टू और टू को जोड़ेंगे तो बेटा ज़ीरो ज़ीरो का हाफ़ तो ज़ीरो ही ऑप्शन ए आपका करेक्ट ऑप्शन आ रहा है। डिस्कस करते हैं नेक्स्ट सम को। क्वेश्चन नंबर एट देखिए बेटा, distance between the points minus one seven four minus three, इन दो पॉइंट्स के बीच का डिस्टेंस निकालिए। तो हमारे पास डिस्टेंस फॉर्मूला है क्या, फोर में से घटाएँगे हम माइनस का ही वन तो माइनस माइनस प्लस हो जाएँगे, फाइव का स्क्वायर प्लस माइनस थ्री में से घटाएँगे माइनस का सेवन, ये तो बेटा माइनस टेन बनेगा, इसका क्या करेंगे स्क्वायर। सोल्व करें, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और टेन और टेन की मल्टीप्लाई हंड्रेड, ये तो बनेगा वन ट्वेंटी फाइव। और वन ट्वेंटी फाइव को हम क्या लिख सकते हैं बेटा, फाइव रूट फाइव। ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ऑप्शन में तो बेटा ऐसा कोई ऑप्शन नहीं आ रहा है, प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है, हमारी कैलकुलेशन ठीक है। कैसे, अगर हमारे पास एक पॉइंट के कोऑर्डिनेट x one y one दिए हों, दूसरे पॉइंट के कोऑर्डिनेट x two y two दिए हों, तो डिस्टेंस फॉर्मूला क्या कहता है, फर्स्ट में से फर्स्ट का घटा के स्क्वायर कर दो। तो हमने फर्स्ट में से फर्स्ट का ही घटाया है, दो बार माइनस का निशान हो गया तो ये प्लस का हो गया, फोर और वन फाइव, प्लस में वाई टू माइनस में वाई वन का स्क्वायर, सेकंड में से सेकंड घटा के उसका भी स्क्वायर कर देते हैं। रिमेनिंग तो कैलकुलेशन और आपका आंसर आ जाएगा। Question number nine, two tangent square thirty degree upon में one plus tangent square thirty degree, इसकी हमें वैल्यू निकालनी है। सीधा सीधा हम वैल्यू रख दें, टेंजेंट थर्टी का मान बेटा वन बाय रूट थ्री होता है, बट साथ में क्या है स्क्वायर भी है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या बनेगा, ये वन बाय थ्री बनेगा, अपॉन में वन प्लस में डिनोमिनेटर में भी वही टर्म है, इसकी वैल्यू क्या आएगी वन बाय थ्री। इसको सोल्व कर लो बेटा, टू और वन बाय थ्री की मल्टीप्लाई तो हो जाएगी टू बाय थ्री, वन में जो वन बाय थ्री जोड़ेंगे एलसीएम लेंगे क्या बनेगा ये चार बटे तीन, और पलट जाएगा तो क्या हो जाएगा तीन बटे चार, तीन से तीन कट गया, दो से कट गया, one by two, option D आपका करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर टेन, यदि कॉसिकेंट ए की वैल्यू फाइव बाय फोर है तो साइन ए की वैल्यू हम यहाँ से निकाल सकते हैं, इसका अपोजिट ही तो होता है, क्या बनेगी चार बटे पाँच। साइन ए बी सी ऐसे नाम दें, तो साइन का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? लंब बटे में कर्ण, परपेंडिकुलर अपॉन में हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर कितना है अपना? फोर। हाइपोटेन्यूज कर्ण कितना है अपना? फाइव। पाइथागोरस थ्योरम लगाएँगे तो बेटा वैल्यू क्या आएगी? ये वाली तीन आएगी। हमें किसका मान निकालना है? टेंजेंट। टेंजेंट का फॉर्मूला होता है लंब बटे आधार, मतलब परपेंडिकुलर अपॉन में बेस। परपेंडिकुलर कितना है बेटा? फोर। बेस कितना है बेटा? Three. Four by three option C आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा। डिस्कस करते हैं नेक्स्ट सम को। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए बेटा, all circles are dash similar या कॉन्ग्रेंट। सभी वृत्त कैसे होते हैं? समरूप या सर्वांगसम होते हैं? सभी वृत्त बेटा देखने में एक जैसे होते हैं, छोटे बड़े हो सकते हैं, तो इसका आंसर क्या आएगा? सिमिलर, समरूप। इनका रूप एक जैसा होता है। Question number thirteen, triangle ABC triangle BDE दो समबाहु त्रिभुज, दो इक्विलेटरल ट्रायंगल हैं और इस तरह से हैं कि डी भुजा बीसी का मध्य बिंदु है। हमारे पास एक तो ये त्रिभुज है ए बी सी, समबाहु त्रिभुज है, तीनों भुजाएँ बराबर हैं और इसका मध्य बिंदु क्या दिया हुआ है? मिड पॉइंट डी आपको दिया हुआ है। त्रिभुज ए बी सी इस कंप्लीट त्रिभुज और एक त्रिभुज ये बनेगी बी डी ई, इसके क्षेत्रफल का आपने अनुपात बताना है। अब देखिए हमने रचना करेंगे, डी से ही अगर हम ए सी के समांतर कोई रेखा खींचेंगे तो जिस बिंदु पे मिलेगी वो ई होगा, नाम दे दिया हमने ई, मिड पॉइंट होगा ये भी। सेम ऐसे ये मिड पॉइंट है और हमने कंस्ट्रक्शन की बी सी के पैरेलल अगर लाइन खींची तो हमें जो पॉइंट मिलेगा ये उस लाइन का ए सी का क्या हो जाएगा, मिड पॉइंट होगा। और हमें पता है दो मिड पॉइंट को मिलाने वाली लाइन तीसरी साइड की क्या हो जाएगी, पैरेलल हो जाएगी। ये हमारे पास समांतर चतुर्भुज बन गया। विकर्ण क्या करता है, उसे बराबर क्षेत्रफल वाले दो त्रिभुज में बांटता है। इस त्रिभुज का क्षेत्रफल इसके बराबर, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल इसके बराबर, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल इसके बराबर, मतलब इन चारों ही त्रिभुजों का क्षेत्रफल क्या है, बराबर है। हम क्या लिख सकते हैं, area A B C complete त्रिभुज का क्षेत्रफल चार टाइम बराबर हो जाएगा बी डी ई के। एक दो तीन चार, चारों एक जैसी है ना, तो किसी का भी नाम दे दो। हमें बी डी चाहिए था तो हमने इसका नाम दे दिया, बट हमें इसका क्या निकालना है, अनुपात रेशियो निकालना है, तो इसको बटे में ले आए ना, इसको बटे में लेके आएँगे एरिया बी डी ई, यहाँ पे क्या बचेगा, सिर्फ चार, चार बटे में एक, ऑप्शन सी आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा। बेटा ये एक्सरसाइज का है, लॉन्ग क्वेश्चन है, आप चैनल पे जाके 10th class की प्लेलिस्ट में चैप्टर सिक्स से रिलेटेड इसको देख सकते हैं, बहुत डिटेल में आपको एक्सप्लेन किया हुआ है। ठीक है बेटा, डिस्कस करते हैं नेक्स्ट सम को। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए बेटा, the diameter of the base of the cylinder is 4.2 centimetre. Diameter व्यास दे दिया तो त्रिज्या क्या हो जाएगी हमारी, इसकी आधी हो जाएगी।
हाइट ऊंचाई कितनी है? पाँच सेंटीमीटर। हमें क्या निकालना है? आयतन, वॉल्यूम। वॉल्यूम का फॉर्मूला बेटा क्या आएगा बेलन का? पाई आर स्क्वायर एच। क्या हम पाई की वैल्यू रखेंगे? नहीं रखेंगे। क्यों? क्योंकि हमें ऑप्शंस देखने हैं और ऑप्शन में हर एक में पाई है, तो पाई को बेटा एज इट इज रखो। आर कितनी है हमारी? 2.1, दो बार लिख देंगे। एच कितनी है? 5 है। बस इनकी गुणाई कर दो। 21 और 21 की मल्टीप्लाई तो बेटा 441 होएगी, और 5 से अगर करेंगे तो 5 0 2 2, एक और एक दो के बाद क्या लग जाएगा? पॉइंट। ऑप्शन ए बेटा आपका करेक्ट ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट हम हमें एचसीएफ निकालना है इन तीनों का। 12 को हम लिख सकते हैं बेटा दो गुना दो गुना में तीन, दो दूनी चार तीन बारह। ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन कैसे ब्रेक होगा बेटा? थ्री इंटू सेवन में ही होगा ये तो। बच गया एट्टी फोर। एट्टी फोर को कैसे लिख सकते हैं? दो दूनी चार तीन बारह और बारह सत्ते चौरासी, यही ब्रेकआउट होएगा। H C F highest common factor मतलब जो तीनों में हो, तीनों में तो बेटा एक ही डिजिट है, वो क्या है? थ्री, तो आपका एच सी एफ क्या आ जाएगा? थ्री। अब डिस्कस करते हैं आज के लेक्चर का लास्ट सम। लास्ट सम देखिए बेटा, फॉर सॉल्यूशन ऑफ इक्वेशंस, आपको ये दो इक्वेशंस दे दी हैं, which of the following is true, इनमें से क्या चीजें ठीक हैं कि इन दोनों इक्वेशंस का यूनिक सॉल्यूशन एक ही हल आएगा, इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशन ढेर सारे हल आएंगे, नो सॉल्यूशन कोई भी हल नहीं आएगा, या नन ऑफ दीज इनमें से कोई नहीं। अब हमें निकालना है हल। हल के लिए हम क्या देखेंगे? ए वन की वैल्यू, बी वन की वैल्यू, सी वन की वैल्यू। फर्स्ट से एक्स का कोफिशिएंट होता है ए वन की वैल्यू एक ही है, वाई के साथ होता है बी वन की वैल्यू टू, और कांस्टेंट टर्म होती है हमारी सी वन। सेकंड में ए टू की वैल्यू हम लिखेंगे, बी टू की वैल्यू हम लिखेंगे और सी टू की वैल्यू हम लिखेंगे। ए टू की वैल्यू क्या है बेटा? टू, बी टू की वैल्यू क्या है बेटा? फोर, सी टू की वैल्यू क्या है बेटा? सिक्स। अब ध्यान से देखिए बेटा, यहाँ पे हमारा A one upon A two अगर हम निकालें, B one upon B two अगर हम निकालें, C one upon C two अगर हम निकालें, इनको बटे में रखें तो ये तीनों ही क्या हैं, आपस में बराबर हैं। और जब हमारे पास ये कंडीशन होती है, मतलब अनेक हल इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस लाई करते हैं। अगर ऐसे आ जाता ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, तो आता बेटा यूनिक सॉल्यूशन, ठीक है। और अगर ये आ जाता ए वन बटे ए टू बराबर तो है बी वन बटे बी टू के, बट बराबर नहीं है सी वन बटे सी टू के, तब आता बेटा नो सॉल्यूशन। तो एग्जाम में इनमें से कोई भी कंडीशन आ सकती है, आपको तीनों आनी चाहिए। तो ठीक है बेटा, आज के लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे जो आपका सेट बी है उसके ही ये एक एक नंबर वाले 16 क्वेश्चंस के सॉल्यूशन के साथ। Till then take care, thank you everyone for watching my video.